नालागढ़ उपमंडल में एक बार फिर कोरोना बम फूटा है। अब यह बम यहां की कंपनियों में फूटा है। Wrigley India bubble gum company के पंद्रह कर्मचारी संक्रमित पाए गए हैं। दो लोग इस कंपनी के कर्मचारी के परिजन हैं। इसके अलावा चार लोग सारा टेक्सटाइल के कर्मचारी का परिवार है, जो कि कंपनी से बाहर किराए के कमरे में रहता है। गौरतलब है कि बिलावाली का एक कर्मचारी रिगली इंडिया में काम करता था, सर्वप्रथम संक्रमित पाया गया था। उसके बाद जब एहतियात के तौर पर कंपनी के कर्मचारियों को एक रिजॉर्ट में क्वारंटीन किया गया था और उनके सैंपल लिए गए थे। सन सिटी रोड पर क्वारंटीन हुए कर्मचारियों में कुछ कर्मचारियों की रिपोर्ट गत दिवस नेगेटिव आई है, जिसमें से पंद्रह कर्मी संक्रमित पाए गए, जबकि दो लोग आगे इनमें से कुछ लोगों के परिजन हैं। वहीं दूसरी ओर धागा मिल नालागढ़ में भी संक्रमितों का सिलसिला बढ़ता जा रहा है, जो कि चिंताजनक है। प्रशासन ने सभी स्थानों को सैनिटाइज कर दिया है और प्रभावित लोगों के परिजनों व दोस्तों को घरों पर ही रुकने की सलाह दी है। एसडीएम प्रशांत देष्टा ने कहा कि कोई भी व्यक्ति किसी भी प्रकार की जानकारी न छुपाए और बाहर से चोरी छिपे कर्मचारी व लेबर न आए, बल्कि उसकी पूरी सूचना शासन को दें। आपका एक छोटा सा गलत कदम किसी को परेशानी में डाल सकता है। जुलाई का महीना लगातार नालागढ़ उपमंडल के लोगों की दिक्कतों को बढ़ा रहा है। पीएलटीवी के लिए बीबीएन से शांति गौतम की रिपोर्ट।